Hi everyone, welcome to science and fun 9th 10th 11th। मैं हूं Diksha कौशल, आपकी केमिस्ट्री एजुकेटर। बेटा हम डिस्कस कर रहे हैं क्लास 9 का chapter matter in our surroundings, जिसमें हमने मैटर के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी। मैटर होता क्या है, सॉलिड, लिक्विड, गैस, इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं एंड इसको इंटर कन्वर्ट कैसे करना है, सॉलिड को लिक्विड में कैसे बदलना है, लिक्विड को गैस में कैसे बदलना है, इसका रिवर्स कैसे करना है। सब्लिमेशन बहुत ही important process, that is conversion of solid to gas. ये हमने कब डिस्कस किया? लास्ट लेक्चर में, ठीक है। गैस टू सॉलिड भी क्या है, डी सब्लिमेशन भी बोल देते हैं इसको, सब्लिमेशन भी बोल देते हैं, ठीक है। That is totally books to books depend करता है। ओके, सो नाउ बेटा आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बहुत ही ज्यादा important concept, that is latent heat. Latent heat के बारे में अगर मैं आपको बोलूं, इस कॉन्सेप्ट से क्लास नाइन्थ में पहले चैप्टर में बच्चे कहीं ना कहीं कंफ्यूज बहुत ज़्यादा रहते हैं। अगर उनसे पूछें कि आपको इस पूरे चैप्टर में सबसे डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट कौन सा लगता है, they are like latent heat, हमें समझ में नहीं आई, ठीक है। लेटेंट का मतलब होता है हिडन, मैं तुम्हें लेटेंट का मतलब होता है हाइड, छिप जाना, राइट right? तो बच्चे भी ये बोलते हैं हमें यही नहीं समझ में आया ये हीट कहाँ पे जाके छिप गई, क्यों छिप गई, आखिरकार ऐसा क्यों हुआ और इसका मतलब क्या है। Is it like ये कोई इमेजिनरी कंसेप्ट है या रियल में ऐसा होता है? ओके, सो इस कॉन्सेप्ट को पूरे के पूरे डिटेल में पढ़ते हैं कि लेटेंट हीट क्या होती है, क्योंकि आगे आने वाली क्लासेस में भी आपसे पूछी जरूर जाएगी, राइट। सो बेटा लेटेंट हीट समझने के लिए ना एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं, एक छोटी सी एक्टिविटी देख लेते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने बहुत सारे आइस क्यूब्स लेके आने हैं और उन आइस क्यूब्स को आपने रख देना है हीट करने के लिए। आपने ऐसा नहीं करना कि कोक ली और कोक के बीच में आइस क्यूब्स डाल दिए, वैसे भी मौसम बहुत ठंडा है, गला खराब हो जाएगा। आपने इंस्टेड के लेना आइस क्यूब्स लेके आने हैं और उसको हीट करना शुरू कर देना है, ठीक है। उसको हमने हीट प्रोवाइड करनी शुरू कर दी, ठीक है। हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, अभी इस चीज को बड़े ध्यान से समझना है। हम हीट को प्रोवाइड कर रहे हैं और आइस क्यूब्स यहाँ पे रखे हुए हैं, तो क्या होगा अगर मैं यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे ग्राफ ड्रॉ करती हूँ, किसके बीच में ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं कि हम यहाँ पे टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हैं, सॉरी हम क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर नहीं, I would say टेम्परेचर को नहीं बेटा, हम यहाँ पे हीट दे रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ पे हीट प्रोवाइड कर रहे हैं और यहाँ पे हम टेम्परेचर के बारे में देखेंगे, ठीक है, टेम्परेचर कैसे बढ़ता है या कम होता है। हमें पता है जो आइस होती है that is at around minus three to minus five degree Celsius पे होती है, ठीक है। सो इसका क्या टेम्परेचर है, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस हम एवरेज ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम पॉइंट कर देते हैं माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस, ठीक है, negative of three degree Celsius ice cubes का टेम्परेचर होता है। अभी आइस क्यूब्स जो है हमने यहाँ पे कॉन्टिन्यूस हीट, हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं, आप हीट कॉन्टिन्यूस प्रोवाइड कर रहे हो, इसका मतलब क्या है कि ये जो ग्राफ है यहाँ पे एक्स एक्सिस की तरफ ये चीज बढ़ रही है। जैसे जैसे आप हीट प्रोवाइड कर रहे हो, हम, हमने यहाँ पे ना एक और चीज रख दी, ये क्या है, दिस इज आवर थर्मोमीटर, ठीक है। ये क्या है, थर्मोमीटर। हीट हम कॉन्टिन्यूसली प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी हम इससे थर्मोमीटर से टेम्परेचर चेक करेंगे कि टेम्परेचर कितना इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, उस चीज को हम चेक करेंगे। आइस क्यूब्स में हीट प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, टेम्परेचर भी इसमें बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और यहाँ पे आके हम क्या देखते हैं, टेम्परेचर बढ़ना बंद हो जाता है, ठीक है। हीट कॉन्टिन्यूसली सप्लाई हो रही है, हीट का सप्लाई बिल्कुल भी नहीं रुकना, इस चीज को दिमाग में बिठा लेना है कि हीट का सप्लाई एक भी पॉइंट पे नहीं रुकता। बट यहाँ पे एक ऐसा टेम्परेचर आता है दैट इज जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। जीरो डिग्री सेल्सियस क्या है, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस है, जहां पे आइस मेल्ट होनी शुरू हो जाती है, ठीक है, पिघलनी शुरू हो जाती है। तो minus three degree Celsius to melting point of ice, यहाँ पे टेम्परेचर तो बढ़ता जा रहा है जैसे जैसे हीट प्रोवाइड कर रहे हो। अभी बेसिकली तो होना तो यही चाहिए ना, आप हीट प्रोवाइड कर रहे हो तो टेम्परेचर तो इंक्रीज ही होना चाहिए, ये तो मैम बिल्कुल सही बात है, हीट प्रोवाइड कर रहे हैं टेम्परेचर इंक्रीज होना चाहिए। बट यहाँ पे क्या होता है, जब मेल्ट होनी शुरू हो जाती है ना आइस, वहां पे कांस्टेंट हो जाता है टेम्परेचर, ठीक है। जब तक सारी की सारी आइस मेल्ट नहीं हो जाती ये टेम्परेचर बढ़ने नहीं वाला, ये यहाँ पे टेम्परेचर कांस्टेंट ही रह जाता है। कहाँ पे, जीरो डिग्री सेल्सियस पे ये टेम्परेचर कांस्टेंट रह जाता है। हम देख रहे हैं कि मैंने तो भाई हीट प्रोवाइड कर रहा हूँ या हीट प्रोवाइड कर रही हूँ, टेम्परेचर क्यों नहीं बढ़ रहा, क्या मेरा थर्मोमीटर खराब हो गया है? फिर हम बोलते हैं नहीं मे भी थर्मोमीटर खराब हो, बट ऐसा नहीं होता। एक्चुअल में जो टेम्परेचर है वहीं पे स्टॉप हो जाता है, टेम्परेचर बढ़ना बंद हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये वाली जो हीट है ना, अभी लेटेंट हीट का मतलब, लेटेंट हीट कहाँ से आया, लेटेंट का मतलब है हाइड। इसका मतलब ये वाली जो हीट है जो हमने इस इंटरवल में प्रोवाइड करी है, ठीक है। जब ये जीरो डिग्री सेल्सियस पे आया, तब जब ये आइस क्यूब हीट होनी, मेल्ट होनी शुरू हो गई, तब जो मैं हीट इसको प्रोवाइड कर रही हूँ ये कहीं ना कहीं जाके छिप रही है, जाके कहीं ना कहीं जाके आपके साथ छुपन छुपाई खेल रही है, ठीक है, हाइड एंड सीक खेल रही है, छिप रही है आपके। तो इसे हम क्या बोलते हैं, ये कहीं ना कहीं जाके छिप गई है, this is called latent heat, जो हमें दिख नहीं रही है, ठीक है, वो है बट हमें दिख नहीं रही है। हम हीट प्रोवाइड कर रहे हैं बट हमें थर्मोमीटर पे उसका इफेक्ट नजर नहीं आ रहा, दैट मीन्स वो हीट कहीं ना कहीं जाके हाइड हो चुकी है, that is called latent heat, उसे हम लेटेंट हीट बोलते हैं। ओके, अभी बेटा हमने क्या किया, फिर से रुकेंगे थोड़ी ना। अभी ये जो आइस क्यूब्स हैं ये सारे किस में बदल गए बेटा, ये सारे के सारे आइस क्यूब्स जो हैं वो मेल्ट हो चुके हैं। अब क्या हुआ, ये सारे के सारे आइस क्यूब्स मेल्ट होके पानी में बदल चुके हैं, ठीक है, सॉलिड टू लिक्विड फेज में आ चुके हैं। अभी ये मेल्ट होके पानी में बदल चुके हैं, लेकिन हम तो ऐसे ही है ना, हम अभी भी उसको हीट प्रोवाइड करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। तो जब इसको अभी भी हीट प्रोवाइड कर रहे हैं, यहाँ पे ये रहा जीरो डिग्री सेल्सियस पे पानी पूर, पूरी की पूरी आइस मेल्ट होके पानी बन चुकी है, लेकिन हमने हीट प्रोवाइड बंद नहीं करी। अब क्या होगा, अब यहाँ पे जैसे जैसे आप हीट प्रोवाइड करते रहोगे फिर से टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाएगा। ये बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, और आपने क्या देखा, एक पॉइंट आता है फिर से ये कांस्टेंट हो जाता है, ठीक है। आपने क्या देखा, एक पॉइंट ऐसा आता है ये फिर से कांस्टेंट हो जाता है। वो पॉइंट कौन सा है, दैट पॉइंट इज, ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, ठीक है, सीधी कर लेना इसे, ठीक है। That point is 100 degree Celsius. 100 degree Celsius क्या होता है, that is boiling point of water. ये क्या है, बॉइलिंग पॉइंट है, एंड ये क्या है, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस है। तो जब पानी उबलना शुरू होता है, बॉयल होना शुरू होता है, उस टाइम पे हमने ऑब्जर्व, यहाँ पे मैं सिर्फ मैं आपको रीजन नहीं दे रही हूँ, मैं सिर्फ आपको अभी इंट्रोड्यूस करवा रही हूँ लेटेंट हीट के कॉन्सेप्ट से और क्या ऑब्जर्वेशन पाई गई। अभी ऑब्जर्वेशन के पीछे रीजन क्या है वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, पेशेंस रखनी है। तो बेटा यहाँ पे हमने क्या किया, पानी, पानी को हीट प्रोवाइड करते रहे, करते रहे, तो ये इंक्रीज होता गया, टेम्परेचर इंक्रीज होता गया, लेकिन 100 डिग्री सेल्सियस पे जहां पे पानी बॉईल होके अपना फेज चेंज करना शुरू कर देगा, गैस में, वेपर्स में बदलना शुरू हो जाएगा, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे हमारे पास थर्मामीटर पे कोई भी चेंज नहीं आएगा, 100 डिग्री सेल्सियस ही रह जाएगा, कोई भी चेंज नहीं आएगा, कांस्टेंट हो जाएगा वो टेम्परेचर। तो इसे हम क्या बोलते हैं, again this thing is called latent heat. अभी भी क्या हो रहा है, अभी भी यहाँ पे अभी भी क्या हो रहा है बेटा, अभी भी यहाँ पे कहीं ना कहीं हीट तो प्रोवाइड हो रही थी, लेकिन उसका इफेक्ट मुझे थर्मोमीटर पे नहीं नजर आ रहा था। इसका क्या मतलब है, ये हीट कहीं पे जाके छुप गई है, उसे भी हम क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट बोलते हैं। ठीक है बेटा, टू कंक्लूड हमने क्या किया बेटा, हमने एक बीकर में आइस क्यूब्स लिए, आइस क्यूब्स लिए, ऊपर उसके थर्मोमीटर रख दिया, थर्मोमीटर रख दिया तो हमने क्या देखा, जब हम उसको हीट प्रोवाइड करना शुरू करते हैं तब temperature minus three degree to zero degree तक आता है और वहां पे जाके रुक जाता है। उस पॉइंट के सारी की सारी ये तब तक टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस तक रहता है जब तक सारी की सारी आइस मेल्ट नहीं हो जाती। जब सारी की सारी आइस आपकी मेल्ट हो जाती है तब ये पानी में बदल जाता है। फिर आप इसको हीट तो प्रोवाइड करते ही जा रहे हो, तो अब क्या होगा, फिर से टेम्परेचर राइज होना शुरू हो जाता है। टेम्परेचर राइज होता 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 हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है। और ये अब वो पॉइंट आ गया जब लिक्विड बोलेगा मेरी बस हो गई, अब मैं लिक्विड नहीं रह सकता, अब मुझे अपना फेस चेंज करना पड़ेगा क्योंकि मेरा पॉइंट आ गया है, ठीक है, मेरा पीक पॉइंट आ गया है, मैं बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंच गया हूँ। तो ये बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंच जाए, पा-, चला जाएगा तो ये सेम फेज में नहीं रह पाएगा, अभी इसको अपना फेस चेंज करना पड़ेगा। फेस चेंज करते टाइम जो हीट प्रोवाइड होती है वो हमें थर्मोमीटर में नजर नहीं आती, ठीक है, वो कहीं ना कहीं जाके छिप जाती है। उस हीट को हम क्या बोलते हैं, latent heat, that is hidden heat. Okay, that means जब आपका फेज सेम था, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे फेज जो है वो सेम है, फेज जो है वो सेम है from A point to B point, A to B point आपके पास फेज सेम है। यहाँ पे क्या हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, लेकिन बी टू सी आपका फेज जो है वो चेंज होना शुरू हो जाएगा। बी टू सी आपका फेज चेंज होना शुरू हो जाएगा, एक सॉलिड से लिक्विड में बदलना शुरू हो जाएगा, मेल्टिंग शुरू हो जाएगी। अगेन सी टू डी जो है बेटा आपका, सी टू डी फेज आपका फिर से क्या है, सारा का सारा सेम है, फेज आपका फिर से सारा का सारा सेम है, दैट इज लिक्विड है, फेज सेम है। फिर आपका डी टू ई जहां तक ये कांस्टेंट रहेगा, अगेन आपका फेज जो है वो चेंज हो रहा है, that is from liquid to gas. और यहाँ पे कैसे चेंज हो रहा है, सॉलिड टू लिक्विड। ओके बेटा, यहाँ पे जब आपकी लेटेंट हीट आई है, इसका मतलब लेटेंट हीट तब होती है जब यहाँ पे फेज में बदलाव आ रहा है। एक चीज सॉलिड से लिक्विड बदल रही है, दूसरी चीज लिक्विड टू गैस बदल रही है। दैट इज उस पॉइंट पे जब थर्मोमीटर में टेम्परेचर हमें जीरो शो होना शुरू, सॉरी जीरो नहीं कांस्टेंट शुरू हो जाता है, उसे हम बोलते हैं कि अब यहाँ पे लेटेंट हीट हो रही है। कहीं ना कहीं लेटेंट हीट, जो हीट हम दे रहे हैं, उसको सप्लाई कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं जाके छुप गई है, ठीक है, that is called latent heat. Now बेटा आपके पास लेटेंट हीट दो तरह की होती है। फर्स्ट बेटा आपके पास होती है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन।
फ्यूजन का मतलब होता है सॉलिड टू लिक्विड, एंड दूसरी आपके पास होती है latent heat of vaporization, vaporization, ठीक है, और ये है आपकी लिक्विड टू गैस। तो जिस पॉइंट पे हमारे पास चेंज आ रहा है, phase change solid to liquid में जा रहा है, इस हीट को हम क्या बोलेंगे? ये वाली हीट को हम बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, ठीक है। यहाँ पे कौन सी हीट होगी? लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होगी, राइट। यहाँ पे कौन सी हीट होगी? यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे आएगी बेटा आपके पास लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन आएगी, और यहाँ पे आपके पास कौन सी आएगी? लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि चीज लिक्विड से वेपर में बदल रही है, लिक्विड से गैस में बदल रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा? लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन आएगी। यहाँ पे पॉइंट क्लियर हुआ? <coughs> आपके पास क्या है, आपने एक सेटअप लिया, आइस क्यूब्स को मेल्ट किया, टेम्परेचर वहां पे एक पॉइंट पे आके कांस्टेंट हो गया, हीट कहीं ना कहीं जाके छिप गई, उस हीट को हम लेटेंट हीट बोलते हैं, क्योंकि सॉलिड लिक्विड में बदल रहा है उसे हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। जब पानी उबालना शुरू करते हो उस पॉइंट पे थर्मोमीटर टेम्परेचर इंक्रीज करता है, टेम्परेचर तब तक इंक्रीज होता है जब तक वो अपने बॉइलिंग पॉइंट तक नहीं पहुंच जाता। जब बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंच जाता है फेज चेंज होना शुरू हो जाता है, और फेज चेंज होते टाइम हमारे पास हीट एनर्जी हमें नजर नहीं आती टेम्परेचर चेंज की फॉर्म में, उसे हम बोलते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? Latent heat of vaporization, right. Now बेटा अभी बहुत सारी कंफ्यूजन्स अभी भी बाकी होंगी कि मैम आखिर क्यों होता है, लेटेंट हीट का मतलब क्या है, why latent heat do not increase the temperature, latent heat temperature ऐसा क्या है, ऐसा क्या हुआ उस टाइम पे। मैंने आपको क्या बोला, हमने एक ग्राफ ड्रॉ करा जिसमें हमने ये चीज देखी कि पहले ये इंक्रीज हुआ, फिर कांस्टेंट हो गया, फिर इंक्रीज हुआ, फिर कांस्टेंट हो गया, ये चीज हमने यहाँ पे देखी। अभी ये हमसे पूछ रहा है ऐसा रीजन क्या है, मैंने आपको बताया ना हम रीजन भी देखेंगे हर चीज का। Now what is the reason? This is A point, this is B point, C point, D point and E point, right? यहाँ पे लेटेंट हीट हमें कहाँ पे B to C and D to E, इस पॉइंट पे हमारे पास लेटेंट हीट आती है, लेटेंट हीट, और यहाँ पे हमारे पास टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट रह जाता है, ठीक है। ये हमारे पास टेम्परेचर है और ये क्या है हमारे पास हीट है, मतलब हीट सप्लाई करने का इफेक्ट टेम्परेचर पे हमको नहीं नजर आता। अभी रीजन क्या है उस चीज को देखते हैं, what is the reason behind that. Now let us see what is the reason behind that.
तो बेटा रीजन क्या होगा इसके पीछे, लेटेंट हीट इंक्रीज क्यों नहीं होती? आपको पता है इन दोनों पॉइंट्स पे जहां पे हमें लेटेंट हीट नजर आ रही है, मैंने क्या बताया, इन दोनों पॉइंट्स पे आपके पास फेज चेंज हो रहा है, ठीक है, इन दोनों पॉइंट्स पे आपके पास फेज चेंज हो रहा है। कभी ये किसमें सॉलिड टू लिक्विड बदल रहा है या लिक्विड टू गैस बदल रहा है, मानते हो? इस पॉइंट पे भी, इस पॉइंट पे भी, बी टू सी या डी टू ई, दोनों पॉइंट्स पे आपके पास क्या हो रहा है, यहाँ पे फेज में बदलाव आ रहा है, सॉलिड टू लिक्विड या लिक्विड टू गैस बदल रहा है। एक पॉइंट पे मेल्टिंग हो रही है, एक पॉइंट पे बॉइलिंग हो रही है। तो बेटा जो आप हीट प्रोवाइड करते हो ना, हीट तो आप प्रोवाइड करते हो, heat provided, heat provided, spelling कहाँ चले गए, heat provided is used up, is used up in overcoming, in overcoming क्या आएगा बेटा, forces of attraction, forces of attraction. तो बेटा जब भी कोई चीज सॉलिड से लिक्विड में बदल रही है, हमने देखा सॉलिड है बहुत पास पास है मॉलिक्यूल, लिक्विड है मॉलिक्यूल्स दूर चले जाते हैं, इसका मतलब फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को दूर होना पड़ेगा, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को कम होना पड़ेगा। और ये हीट क्यों थर्मोमीटर पे शो नहीं होती, क्योंकि वो वाली हीट कहाँ पे यूज्ड अप हो जाती है, वो वाली हीट आपके फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करने में यूज हो जाती है। Let's take a very simple example. जब आप सपोज कर लो आप, आ, अपने घर में रह रहे हो, ठीक है, अभी आप अपने घर में रह रहे हो, आपको पॉकेट मनी मिल रही है, लेट्स से 500 रुपीज आपको मिल रहे हैं पर मंथ, ठीक है, आपको 500 रुपया पर मंथ पॉकेट मनी मिल रही है, आपके कोई भी बोझ नहीं है, ठीक है, आपको बुक्स घर से मिल जाती है, कोई स्टेशनरी का सामान चाहिए वो घर से मिल जाता है, कोई भी चीज़ हो आपको अपने पेरेंट्स को सिर्फ बोलना पड़ता है, कोई खाने पीने की कोई टेंशन नहीं है, ठीक है, घर पे बना बनाया खाना मिलता है, वो नो डाउट आपका बाहर खाने का मन करता है, लेकिन घर पे तो खाना मिल ही रहा है ना, मजबूरी तो नहीं है, ठीक है। तो अभी आपके जितने भी 500 रुपए हैं, आप चाहो तो उन 500 रुपए को सेव कर सकते हो, अपने लिए कोई ड्रेस खरीद सकते हो, अपने लिए कुछ भी, कोई नॉवेल खरीद सकते हो, एनीथिंग, ठीक है, कुछ भी अपने, अ, फ्रेंड्स के लिए कोई गिफ्ट ले सकते हो इस पॉकेट मनी को सेव करके, राइट। इसका मतलब इस पॉकेट मनी का, क्योंकि अभी आपका फेज चेंज नहीं हुआ, आप उसी फेज में बैठे हो, आप उसी घर में बैठे हो, ठीक है, आपने कहीं इधर उधर आना जाना नहीं है, तो आपकी ये जो पॉकेट मनी है वो सेफ रह जाती है, उसका इफेक्ट आपको अपने पॉकेट में नजर आता है कि पै-, जो जेब है आपकी भरी रहती है, पैसे आ रहे हैं तो आपको दिखते हैं कि पैसे बचे हुए हैं, सेविंग्स में जा रहे हैं कहीं ना कहीं। फॉर एग्जाम्पल, आप कहीं घूमने चले जाते हो, आपको अभी भी उतनी ही पॉकेट मनी मिल रही है, ठीक है, सपोज कर लो कि आप किसी हॉस्टल में रहना शुरू कर दिया, ठीक है, अभी भी आपको क्या है 500 पॉकेट मनी मिल रही है, पॉकेट मनी उतनी ही मिल रही है।
अभी आपको इस पाँच सौ रुपये में से मे बी आपको बहुत सारे रिक्शा का खर्चा करना हो, ठीक है, कभी-कभी डेली का थो-, थोड़ा बहुत सामान लेना हो, ठीक है, छोटी-छोटी चीज़ें जो डेली लाइफ में आपको शायद कभी फील भी नहीं हुई होंगी क्योंकि हम अपने घर पे थे, मुझे पता है क्योंकि मैं घर से दूर आ गई हूँ, तो हमें दिखता है बाहर आके कि ओ my God ये एक्सपेंसेस कितने छोटे-छोटे से एक्सपेंसेस है जो हमें घर पे कभी फील नहीं हुए थे। अभी आपके पास पॉकेट मनी आ तो रही है, लेकिन वो पॉकेट मनी कैसे जा रही है आपको पता भी नहीं लग रहा। चलो अगर आप हॉस्टल की बात ना करो, आप कहीं घूमने चले गए हो तब भी आपके पास पॉकेट मनी तो आती है, लेकिन वो उड़ भी जाती है साथ के साथ क्योंकि वो यूज्ड अप हो जाती है, ठीक है। किसमें यूज्ड अप हो जाती है? आप इधर उधर ट्रैवल कर रहे हो तो उस चीज में वो यूज्ड अप हो जाती है। सेम चीज इसके साथ हो रही है कि जब तो ये अपने ही घर में बैठा है, मतलब सॉलिड सॉलिड में ही है, सॉलिड चेंज नहीं हो रहा, अपना फेस चेंज नहीं हो रहा, तो हमें उसका इफेक्ट उसकी जेब में नजर आ रहा है, मतलब हमें इस थर्मोमीटर में उसका टेम्परेचर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कि भाई सेविंग हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है। लेकिन जब वो अपने फेस को बदलता है तब उसकी पॉकेट मनी कैसे उड़ती जा रही है उसे पता भी नहीं लग रहा, ठीक है। तो जैसे ही घर से निकलोगे, फेस चेंज करोगे, तो आपको नहीं पता लगेगा कब आपके पैसे सारे के सारे उड़ जाएँगे। सप्लाई तो अभी भी आ रही है पैसों की, लेकिन वो उड़ भी उसी रेट से रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप उस फेज को चेंज करने में इतने ज़्यादा बिजी हो गए हो कि आपको पता ही नहीं लग रहा कैसे कैसे पैसे इतने ज़्यादा खर्च हो रहे हैं, right. Okay, so same with C to D, phase same है तो इसमें भी पैसे बचेंगे, पर D to E phase change होगा तो पैसे तो उड़ेंगे। सेम हो रहा है हमारे ice to liquid and liquid to vapours के साथ। जब आइस पानी में बदलती है तो फोर्सेस को ओवरकम करने के लिए यहाँ पे हीट जो है वो यूज्ड अप हो जाती है, इस वजह से उस हीट का इफेक्ट हमें टेम्परेचर पे नहीं नजर आता, हमें थर्मोमीटर पे नहीं नजर आता। That is why it is called, again क्या बोलते हैं उसे, hidden heat, latent heat. Okay, I hope so यहां तक तो आपको पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि what is latent heat. Now बेटा ये चीज है, ये सेम चीज वही मैंने आपको बताई हुई है कि अगर आपका यहाँ पे ये फेज चेंज हो रहा है from gas, from liquid to gas, ठीक है, तो लिक्विड टू गैस वो हमने फ्यूजन की बात करी, वेपराइजेशन में भी सेम है। लिक्विड टू गैस कन्वर्ट होना मतलब फिर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को और ज्यादा वीक करना, और ज्यादा एक दूसरे से दूर चले जाना, उसके लिए भी हीट चाहिए होगी। टेम्परेचर इंक्रीज जो होगा ना वो यूज्ड अप हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी को इंक्रीज करने में, ठीक है, उन मॉलिक्यूल्स को तेज तेज भगाने में यूज्ड अप हो जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवर कर, ओवरकम करने में वो हीट एनर्जी यूज्ड अप हो जाएगी और हमें नजर नहीं आएगी। ओके नाउ बेटा next is latent heat of fusion क्या होती है। जैसे मैंने आपको बताया, जब हम बात करते हैं सॉलिड टू लिक्विड, कन्वर्जन, तब हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की बात करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा इसकी डेफिनेशन, तो ध्यान से देखना है। The latent heat of fusion is the quantity of heat in joules. किसमें? ये उतनी क्वांटिटी है किस चीज की? Quantity of heat in joules, बहुत इंपॉर्टेंट जूल्स, ठीक है, एसआई यूनिट में लेना है, दैट इज सॉरी एसआई यूनिट में नहीं लेना, ठीक है, किलो जूल्स बहुत सारे बच्चे लिख देते हैं, किलो जूल्स नहीं लेना, यहाँ पे आपको जूल्स लेना है। Required to overcome 1 kilogram of solid, ठीक है, आपके पास एक joule energy to convert 1 kilogram of solid to liquid at atmospheric, at, uh, without any change in temperature, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे होना चाहिए and without any change in temperature. अभी लेटेंट हीट है तो चेंज इन टेम्परेचर उतना नहीं होगा, तो ये भी लिखना बहुत जरूरी है। तो बेसिकली आपको क्या याद रखना है, एक जूल, ठीक है, the quantity of heat in joule, ठीक है, हीट की quantity in joules that is required to change 1 kilogram of solid to liquid, ठीक है, एक किलोग्राम आपके पास सॉलिड है, उसको लिक्विड में बदलना है तो कितनी एनर्जी चाहिए होगी जूल्स में, that is latent heat of fusion, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं, और टेम्परेचर कांस्टेंट होना चाहिए, राइट। और इसी के साथ हम डिस्कस कर लेते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। इसकी डेफिनेशन भी सेम सिमिलर ही कॉन्टेक्स्ट में आएगी, that is latent heat of vaporization is the quantity of heat in joules, उतनी क्वांटिटी हीट की किसमें, जूल्स में, required to convert 1 kilogram of liquid, एक किलोग्राम किसका, लिक्विड का आपने गैस में कन्वर्ट करना है, कितनी एनर्जी चाहिए जूल्स में, that is latent heat of vaporization. Okay, clear है, ये इसकी डेफिनेशन है। डेफिनेशंस में जैसे आप 1 न्यूटन की डेफिनेशन करते थे, उसी तरीके से यहाँ पे latent heat of vaporization and latent heat of fusion की definition is very very important. Now बेटा एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट आता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, दैट इज आपके पास आइस एट 0 डिग्री सेल्सियस, आपके पास आइस है किस पे, 0 degree Celsius is more effective in cooling. इसका क्या मतलब है बेटा कि आपके पास सपोज कर लो, भगवान ना करे हो, आपके अचानक से कोई बर्न हो गया, ठीक है, कुकिंग कर रहे थे, एकदम से, आ, गै-, उसको, आ, पैन को हाथ लगा लिया, तो क्या होगा आपका, यहाँ पे बर्न हो जाएगा। तो आप, आप क्या सोचोगे कि आप ठंडे ठंडे पानी को इसके ऊपर रखो या आइस, आइस कूल पैक को यहाँ पे यूज करो। दो ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। एक आपके पास ऑप्शन है कि आप आइस को यूज करो एट 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, आइस एट 0 डिग्री सेल्सियस। दूसरा ऑप्शन क्या है आपके पास, वाटर एट zero degree Celsius, ठीक है, एक ये कंडीशन हो गई। अभी आप बोलोगे यस मैम हम तो आइस क्यूब्स को यूज करेंगे, वैसे चलो पानी को भी यूज कर सकते हैं, कोई ऐसी बात तो है नहीं। चलो ठीक है, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन नजर आएगी। इस चीज की बात करते हैं, ये तो आपकी फेवरेट है, ठीक है। आपके पास क्या है, कोक है और मेहमान आ गए एकदम से घर पे, तो अभी अब भागे भागे गए किराने की शॉप से भाग के लेके आए कोक की बोतल। अभी वो ठंडी नहीं थी और बहुत ज्यादा गर्मी है, तो आपको क्या करना है, आपको मम्मी ने बोला कि बेटा जल्दी से सर्व कर दो कोक को। तो आप सोच रहे हो क्या करूँ, अभी कॉमन सेंस है, आपके पास आइस क्यूब्स पड़े होंगे तो आप कोक के बीच में आइस क्यूब्स ही डालोगे ना। ऐसा तो हम नहीं करते कि हम पानी को, ठंडे ठंडे पानी को कोक के बीच में डाल के ठंडा करते हैं, ऐसा तो कोई नहीं करता ना, हम आइस क्यूब्स को ही डालते हैं बीच में ना। व्हाट इज द रीजन, क्यों हम आइस क्यूब्स को प्रेफर करते हैं at zero degree Celsius rather than water at zero degree Celsius? क्यों हम पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस पे प्रेफर नहीं करते बट आइस क्यूब्स को जीरो डिग्री सेल्सियस पे प्रेफर करते हैं? So the reason behind that is क्योंकि बेटा हमने यहाँ पे लेटेंट हीट की बात करी है, राइट? हम यहाँ पे किस कॉन्सेप्ट की बात करें, we are here talking about latent heat. तो बेटा जब कोई चीज, सपोज यू हैव आइस, ठीक है, ये आपके पास आइस है, ये जब पानी में बदली, टेम्परेचर हम सेम की बात कर रहे हैं, टेम्परेचर तो वैसे भी सेम ही था जब हम उसकी बात कर रहे थे, आपके पास आइस है, जीरो डिग्री सेल्सियस तक पहुँची, ठीक है, इसने मेल्ट होना शुरू कर दिया और पानी कहाँ तक आ गया, जीरो डिग्री सेल्सियस, ये बात कर रहा है। तो हमें पता है इससे यहाँ तक जाने के लिए आइस एट जीरो डिग्री सेल्सियस और वाटर एट जीरो डिग्री सेल्सियस में एक बहुत बड़ा अंतर है। क्या अंतर है वो, कि आइस के पास लेटेंट हीट नहीं है लेकिन वाटर के पास लेटेंट हीट है। अगर मैं इन दोनों की हीट को किसी तराजू में तोलना शुरू करूँगी, इस जगह पे मैंने आइस रखी और ये कोई चीज है जिससे मैं हीट मेजर कर रही हूँ, आइस की हीट जितनी गर्मी आइस में होगी, जितनी हीट आइस में होगी, that will be less than water at zero degree Celsius. What is the reason behind that? क्योंकि आइस से पानी बनने के लिए उसे लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब करना पड़ेगा, तभी वो आइस से पानी में बदलेगी। फॉर एग्जाम्पल आप क्लास नाइन्थ में हो, ठीक है, आप किस में हो, क्लास नाइन्थ में हो, और आप इलेवेंथ क्लास में चले जाओगे आज से दो साल बाद, ठीक है, तो क्लास नाइन्थ में आपके पास जितनी नॉलेज है वो कम होगी, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, ठीक है, as compare to someone in eleventh. अगर हम सिलेबस की बात करें, ठीक है, आपके सिलेबस में कम नॉलेज है एज कंपेयर टू इलेवेंथ क्लास के बच्चों में। अगर हम केमिस्ट्री की बात करते हैं, सिलेबस की बात करते हैं, बाकी तो एक दो साल के बच्चे में भी बहुत ज़्यादा नॉलेज हो सकती है एज कंपेयर टू कोई पचास साल का, ठीक है, तो वो तो चीज़ है ही, दैट इज टोटली, ये तो एक्सेप्शंस तो हमेशा होती होती है। लेकिन हम जनरल बात करें तो क्लास नाइन्थ का बच्चा जो है उसके सिलेबस में कम केमिस्ट्री है as compare to eleventh class का बच्चा। तो जो नाइन्थ क्लास का बच्चा है वो टेंथ की केमिस्ट्री पढ़ के फिर जाके इलेवेंथ की केमिस्ट्री जाके समझेगा ना, ठीक है। यहाँ पे इसका मतलब जो इलेवेंथ क्लास का स्टूडेंट है उसके पास ज्यादा नॉलेज है as compare to ninth class का स्टूडेंट, तभी वो आगे पहुँचा है, यहाँ पे तभी कन्वर्जन हुई है। तो यहाँ पे भी सेम चीज है कि जो आइस है वो पानी में तभी कन्वर्ट हुई है ना जब उसने लेटेंट हीट को एब्जॉर्ब किया था, तभी वो वाटर में कन्वर्ट हुई थी। तो इसका मतलब वाटर के पास ज्यादा है, वाटर के बीच में, वाटर एट जीरो डिग्री सेल्सियस में इतनी हीट के साथ साथ लेटेंट हीट भी कहीं ना कहीं छिपी हुई है। इस वजह से वाटर एट जीरो डिग्री सेल्सियस इसमें ज्यादा हीट होती है as compare to ice at zero degree Celsius. इस वजह से अगर हमने कोक को ठंडा करना है तो हम आइस को प्रेफर करते हैं rather than water at same temperature. Reason क्या है? क्योंकि हमें हीट एनर्जी कम चाहिए, तो हीट एनर्जी कम किसमें होगी? आइस में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ice has, ice at zero degree Celsius has less heat energy than water at zero degree Celsius. Okay, so इन दोनों के पीछे यही रीजन है, राइट। ओके, नेक्स्ट आता है बेटा आपके पास is more effective in cooling than this at 0 degree Celsius. Okay, so उसी का आंसर दिया हुआ है, 1 kilogram of ice at 0 degree Celsius has less heat energy than 1 kilogram of water at 0 degree Celsius. ठीक है, ओके, तो ये चीज मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। नाउ कमिंग टू नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट आता है आपके पास, ये हमने देख लिया। Okay, burns caused by steam. Now this is a very very important question, very important question कि आप बेटा जब, अ, घर में रोटी चपाती बनती है तो उसके अंदर जो फूली हुई चपाती होती है ना, उसको अगर आप एकदम से लेके आओगे और उसको हल्का सा, अ, अ, पिंच करोगे तो आप क्या देखोगे, उसमें से जो एयर निकलती है वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है, बहुत ज़्यादा गर्म होती है। उसके पीछे भी रीज़न क्या है, ठीक है। हमें यूजुअली लगता है कि अगर मैं आपको कंपैरिजन दूँ कि बेटा ये बताओ कि वाटर एट 100 डिग्री सेल्सियस ये ज़्यादा डेंजरस है या स्टीम एट 100 डिग्री सेल्सियस, तो इन दोनों में से डेंजरस क्या है? ज़्यादा स्टीम है, ठीक है। नो डाउट स्टीम हमें बोला जाता है लेने के लिए, बट वो स्टीम बहुत कम टेम्परेचर पे होती है, ठीक है। जो स्पा में स्टीम्स लेते हैं या जब हम बीमार हो जाते हैं हम स्टीम लेते हैं, ठीक है, वो स्टीम बहुत ही कम होती है, ठीक है। उस स्टीम का टेम्परेचर बहुत कम होता है, अराउंड 25-30 डिग्री सेल्सियस होता है। मैं यहाँ पे 100 डिग्री सेल्सियस की बात कर रही हूँ, ठीक है। अगर मैं वाटर एट उबलता हुआ पानी की बात करूँ, आपके हाथ पे उबलता हुआ पानी बढ़ जाए तो बहुत डेंजरस है, वो भी बर्न्स कॉज कर देगा।
और अगर उसी सेम टेम्परेचर पे स्टीम आ जाए ना तो और भी ज़्यादा डेंजरस होती है, वो और भी ज़्यादा खतरनाक काम कर देती है। क्यों ये वाली चीज़, क्यों steam is more dangerous, steam क्यों ज़्यादा डेंजरस है as compare to boiling water at the very same temperature? The reason behind that is क्योंकि बेटा वही सेम चीज़ है कि आपके पास जब आपने वाटर को वेपराइज करा, बॉईल करा, तो हमें पता है वाटर को जब हम हीट प्रोवाइड कर रहे थे, वाटर उस हीट एनर्जी को अपने पास लेता जा रहा था, फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ता जा रहा था, उस हीट एनर्जी को कंज्यूम करता जा रहा था और फिर किसमें बदला, वेपर्स में बदला। इसका मतलब जो वाटर है, अकेला वाटर एट 100 डिग्री सेल्सियस और ये भी एट 100 डिग्री सेल्सियस, इसका मतलब जो वाटर है एट 100 डिग्री सेल्सियस उसके पास लेस हीट एनर्जी होगी, ठीक है। वेपर्स जो होंगी वो कैसे बने हैं, उसके पास वेपर्स के पास एट 100 डिग्री सेल्सियस इनके पास इसकी हीट एनर्जी तो है ही, मतलब जो बच्चा इलेवेंथ क्लास में है उसके पास नाइन्थ तक की तो नॉलेज, अगर मैं एक जगह पे नाइन्थ क्लास के और इलेवेंथ क्लास के बच्चे को कंपेयर करती हूँ तो इलेवेंथ क्लास के बच्चे के पास नाइन्थ तक की नॉलेज तो है ही और दो साल एक्स्ट्रा नॉलेज है, ठीक है। तो वही चीज है कि ये वेपर एट 100 डिग्री सेल्सियस के पास वाटर एट 100 डिग्री सेल्सियस की हीट तो है ही, प्लस इसके पास क्या है, लेटेंट हीट है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन भी पड़ी है इसके पास, ठीक है। In addition to this heat it also has latent heat of vaporization, that is why vapours at 100 degree Celsius has more heat energy as compare to water at 100 degree Celsius, given कि इन दोनों का, अ, जो वेट है वो सेम होना चाहिए। So burns caused by steam are more severe than boiling water even at same temperature, चाहे हम सेम टेम्परेचर की बात कर रहे हैं। ओके, सो नाउ वही चीज है, वही मैं आपको यहाँ पे दिखा रही थी, ठीक है। So this is the kind of burns that are caused by steam and बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होते हैं, तो यार बच के रहो, ठीक है। इनफैक्ट अ, अगर आप रोटी को देखोगे, रोटी के अंदर भी जो पूरियाँ या तलो कभी तली होंगी या कभी कुछ करा होगा तो वहाँ पे भी देखोगे जो स्टीम निकलती है बहुत ज़्यादा डेंजरस होती है, तो उससे थोड़ा सा दूर रहा करो। ओके, अपनी, अ, रक्षा हम खुद ही कर सकते हैं। सो नाउ बेटा नेक्स्ट इज, हाँ जी, 1 kg of water at 100 degree Celsius has less heat than 1 kg of steam at 100 degree Celsius. तो one and the same thing, वही चीज मैंने अभी आपको समझाई है। अभी बेटा आपके पास एक क्वेश्चन आता है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको मुझे देना है, ठीक है। This question is latent heat of vaporization is used to, latent heat of vaporization किस चीज के लिए यूज करी जाती है? सो ये यूज करी जाती है to overcome forces of attraction between liquid particles at boiling point, overcome forces of attraction between solid particles at freezing point, Increase the kinetic energy in liquid phase and increase the kinetic energy of particles in liquid phase. तो बेटा आपको इन चारों में से बताना है, मैं आपको ट्रांसलेट करके बता देती हूँ। Latent heat of vaporization मतलब लिक्विड टू गैस की बात कर रहा है। Overcome forces of attraction between the liquid particles at boiling point, overcome forces of attraction between solid particles at freezing point, increase the kinetic energy in liquid state and increase the kinetic energy of particles in vapor state. तो अभी आपको kinetic energy और forces of attraction सभी का relation देख के इसका आंसर मुझे बताना है। Okay guys, so thank you so much and keep learning, keep smiling. कोई भी दिक्कत हो, कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आया, कोई भी टॉपिक नहीं समझ में आया, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दिया करो ताकि मुझे पता चले और मैं उस चीज़ को रिपीट कर सकूँ और अच्छे से समझा सकूँ। Thank you so much, have a great day.